अपनी लड़ाई हमें खुद लड़नी हैं क्योंकि लोग ज्यान देते हैं साथ नहीं तो नमस्कार मेरे प्यारे प्यारे बच्चों आप सब का हार्ति-खार्तिक स्वागत अभिनेंदन बेटा आज मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि अगर आप किसी से मितरता करें तो इमानदारी से निभाएं क्योंकि अगर मितरता के अंदर एक व्यक्ति किसी कारण से नराज हो जाता है और दूसरा उसे मनाने की कोशिश नहीं करता और वो स्वयम के एहंकार में डूब जाता है तो दोनों का ही विनाश हो जाता है तो कहानी के माध्यम से सुनिए एक बार एक जंगल और बाग में मितरता हो गई और दोनों ने एक दूसरे को वचन दिया कि हर विपत्ती के समय में वे एक दूसरे का साथ निभाएंगे सहयोग करेंगे दोनों मिल जुलकर ये उनकी मित्रता बहुत समय तक चलती रही क्योंकि लोग आते जंगल को काटने के लिए तो बाग जो है उन्हें डरा कर भगा देता था और अगर लोग बाग को पकड़ने आते थे तो जंगल उसे चिपा लेता था दोनों एक दूसरे का सायोग करते थे इसलिए वरसों तक उनकी ये मित्रता काम्याब रही लेकिन एक दिन क्या हुआ कि बाग की किसी गलती के कारण जंगल नराज हो गया अब बाग तो खुद एंकार के नशे में चूर था कि वो तो जंगल का राजा है किसी से डरता नहीं है इसलिए उसने जंगल की नराजगी को दूर करने की आपको पता ही है कि लाब उठाती हैं एक दिन क्या हुआ कि खूब लोग आए और उन्होंने देखा कि जंगल असुरक्षित है इसलिए उन्होंने काटना शुरू कर दिया दीरे दीरे घना जंगल जो है वो मैदान बन गया अब बाग को भी छिपने के लिए कोई स्थान नहीं था उसने बहुत कोशिश की घाटियों में पहाडों की दरारों में छिपने की लेकिन वो छिप नहीं पाया तो लोगों ने पहले तो जंगल का विनाश किया और फिर एक लेकिन उस बाग को भी पकड़ लिया और मार दिया तो बेटा इस प्रकार मित्रता के भंग होने से दोनों का ही विनाश हो गया नमबर एक तो आप किसी से मित्रता करो इमत अगर निभा नहीं सकते दो अगर की है तो पूर निश्रद्धा से इमानदारी से निभाओ हम साध धारन व्यक्ति हैं गलतियां हर किसी से हो जाती है तो अगर किसी से गलती हो भी जाये तो उस नराजगी को बैठकर दूर कर लेना चाहिए ज्यादा लंबे समय तक उसे खीचना नहीं चाहिए वरना वो विनाश का कारण बनती है जैसे आपने कहानी में देखा कि किस प्रका करें और बेल आइकेन के बटन को दवाए ताकि अगली कहानी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको धन्यवाद